नमो नमहा सचिदानन्दरूपाय विश्वत्पत्यादिहेतवे तापत्रय विनासाय श्रीकृष्णायवयम नुमहाँ मुझे एक दम बराबर याद है कि 10 September 95 के रोज मेरा लाला लजपत्राय में एक लेक्चर था वहां मुझे प्रोफेसर ठाकर मिले और उन्होंने मुझे बताया कि गुरुजी आप यही काम कीजिए और लोगों को अध्यात्मिक मार्दरसन दीजिए तबी से मैं कितने सालों से यह जो गीता, उपनिशद और जो अपने जो spiritual knowledge है उसके बारे मैं लोगों को सिखा रहा हूँ तो मेरा एक अनुभव रहा है और बहुत सी जो बाते हैं वह मैं आपसे बहुत शेर कर चुका हूँ अभी एक modern science और ancient science यह जो दो विज्ञान है उसका कोई combination अभी मेरे नजर में आया तो वो मैं आपके साथ शेर कर रहा हूँ तो अभी आप देख रहे हैं कि यह जो आपको यह जो चित्र दिख रहा है उसको आप ऐसे बोलेंगे कि मेरुडण है तो उसको technical बासा में ऐसे बोलेंगे कि जो योग की परीवासा में आपने सुना होगा एक कुंडलीनी जो है उसके एक स्लोक है अग्या और आपने सुना होगा कि जो मेरुडंड है तो एसे आपने सुना है कि मेरुडंड की सिड़ी बना कर सुन्य सिखर चड़ जाता हूँ तो अध्यत्मिक तामे इन स्पिरुच्यालिटी जो मेरू डंड है उसका बहुत महत्वा है तो अभी अभी मेरा एक जैसे एक परीचे हुआ तो उनके बारे में मैं अभी आपसे बता रहा हूँ तो उनका जो नाम है वो डॉक्टर गौतम जवेरी सर है तो उनके बारे में मैं कुछ बता हूँ उससे पहले आपसे मैंने जो वीडियो का जो थमनेल रखा है वो मैं आपसे बता रहा हूँ कि उसमें आप देख रहे हैं ऐसे कि सेवा परमो धर्म और स्पाइन सरजरी या कुं है वो अभी आपको ये जो वीडियो आप देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा तो अभी ऐसा हो गया कि एक अभी क्या होता है कि अपने जो मेरा फेमिली जो है वो बड़ा है ऐसे समझ लो अभी you are the member of my family तो उसी में एक स्पाइन सरजरी का जो केस था तो मैं अभी पे स्पाइन का जो था तो सरजरी हुआ तो जब डॉक्टर साहब ने यसे बताया कि आप जो सरजरी डॉक्टर साहब करने वाले थे तो वो जो सरजरी था वो अभी आपको एक जैसे मालूम पड़ेगा कि उन्होंने जो बताया हो मैं बता रहा हूं तो कहा है कि C2 और C3 अभी म मैं तो अध्यत्मिक मार्क जशन देता हूं तो टेक्निकल तो डॉक्टर साहबी जानते हैं वहां उन्होंने बताया कि वहां जो गुजरती में थापा बोलते हैं ऐसा समझ लो हिप वहां से हड़ी लेना है और फिर वहां C2 या C3 में वो लगाना है ऐसा जो भी रहेगा वो उनका विशे था मगर ये बात सुनने से मुझे एक वो मेटाफर याद आ गया तो अभी आप देख रहे हैं कि जो डॉक्टर साहब थी उन्होंने तो वो मेडिकल बताया कि वही जो हिप से एक हड़ी निकालेंगे और थोड़ा ओप्रेशन की बात थी तो उनका जो विशे ह है और अभी मैंने मुझे जो याद आया तो मैं spiritual dimension से कैसे देखता हूं वो अभी आप से बता रहा हूं तो अभी क्या है ऐसे तो मुझे एक स्टोरी ऐसे समलों आपने भी सुना होगा तो मुझे एकदम बराबर याद आ गया तो आपने भी सुना है तो मैं बताता हूं एक की शिव旜ी जो थे वह ऐसे तब करने के लिए गए थे टो तब करने के लिए जब ऑगए थे तो उन्होंने ऐसे फिर तब करते आये तो उन्होंने देखा की गशुल बगवान है और गनेश जो बगवान थे तो उनका जो सीर था तो गनेश बगवान सीर संकर बगवान ने कट डाला अभी सीर था संकर बगवान ने त्रिसुल से काटा वे जो मेटाफर है वो जो आपने भी सुना होगा तो वो तो मुक्त हो गया अभी दूसरे सीर के जरुवत पड़ी तो क्या करें तो अभी क्या हुआ मालुमें कि मा पारवती तो बिलख-बिलख करोने लगी तो इसलिए क्या हुआ कि भगवान ने बोला कि चलो मैं काम करता हूँ और ये जो है तो हाथी का जो सीर है वो मैं लगा देता हूँ अभी जो लोग कुंडलीनी के बारे में जानते है उनको थोड़ा सा मालुमें कि ये जो मुलादार चकर रहता है वहां जो आप Google करके देखैंगे तो मुलादार चकर करेंगे और उसमें इमेज देके तो वहां हाथी है तो देखो ये जो मेरा जो व्यू है वो स्पिरिचल व् थी वही क्रिया जैसे समझ लो यह होने जा रही थी तो हिप से एक हड़ी लिया उसके मुलाधा से जो हाथी का सीर लिया और फिर गर्दन में जो नेक था ऐसा C1 C2 ऐसा जो भी रहेगा ऐसा तो वहां जो भी कोई operation करके वहां को हड़ी को जोड़ा गया तो उसका मतलब यह है कि जो मैं पेशन नहीं बोलूँगा साधक बोलूँगा तो साधक को मैंने पूछा कि क्या हो रहा है कितना दर्द हो रहा है तो उन्होंने जो बताया कि मुझे गणेश बगवान से कम दर्द हो रहा है गणेश थापा बोलते हैं वहां से घड़ी लेके उन्होंने वहां जो C1 या C2 ऐसा C2 या C3 में जैसे बता रहा हूं कि मेरा तो यह जो medical field है नहीं बर मैं जो अध्यत्मिक इसे बता रहा हूं तो वहां कुछ न कुछ operation हुआ और डॉक्टर साहब से मेरा जो परीचे हुआ तो ऐसे तो मैंने उनसे देखा तो उनका जो व्यक्तित्व था उसे में बहुत प्रभवित हुआ आपको मैं बता रहा हूं कि जो डॉक्टर साहब थे तो उनका अभी आप देख लीजिए कि उनका जो चहरा है तो जब वो ऐसे operation करने जा रहते तो आप देख रहे कि उनका जो और फिर अभी जब operation होने के बाद अभी जब वो वहां से जैसे अभी क्या है कि आ रहे थे तो अभी आप देख रहे हैं कि when the operation is over तो he is more confidence क्योंकि operation उन्होंने मुझे बताया कि successfully they have done the operation तो अभी ये डॉक्टर साहब है उनका जो नाम है डॉक्टर गॉतम जवेरी सर है तो मैंने उनसे देखा वो अन्य डॉक्टर से बात कर रहे है तो उन्होंने बला मैं इतना जैसे surgeon हूँ he is the very जैसे अभी क्या है उसके बारे में मैं क्या बताऊं तो वो very famous spine surgeon है surgeon surgeon है वो spine की surgery कर रहे है तो उन्होंने बला इतने साल से भी उनका अनुबह है तो भी वो four hour study करने के बिना सोते नहीं है देखो उन्होंने जो बात्चीत मैंने सुना फिर वो जो दुसरे जो doctors थे तो उन्होंने बताए कि क्या आप spine के बारे में history करते तो उन्हें बलाए नहीं नहीं, मैं kidney के बारे में सोचता हूँ, liver के बारे में सोचता हूँ, और मुझे कुछ न कुछ नहीं मिलता है, तो देखो, क्या है कि इस पतंजली मुनी का जो सुत्र है, वो मैं बताता हूँ, उसमें है सतु दिर्ग काल नेरंतर्यम, सतु दिर् अभी यह जो बात थी तो मैंने अभी आपसे वदाता हूं तो यह जन्म, आउशदी, मंत्र, तपह, समाधिया, सिद्धया, पतंजली मुनी का जो योग सुत्र है उसी में जैसे कईवल्ले पादे उसमें लिगाए जन्म से सिद्धी होती है तो यह जो बात है आउशदी से कुछ न कुछ ऑप्रेशन हुआ था वो देखो मैं तो स्पिरिचल ऐसे लेक्चर दे रहा हूं तो मुझे टेक्निकल बात इतना मैं ऐसे पश्ट नहीं बोल सकता हूं मगर मैं टेक्निकल बता हूं तो कंट कूप एक शुद पिपासा निवरुतिक, कंट कूप में जब जो म माता जी का एक स्लोक है क्या है तो मैं बता रहा हूं यम्यम चिंत हैते कामम तमतम प्राप्नोति निश्टम तो यह जो बाते यूगेट वाट यूफोकस ओन तो कंट कूप में ध्यान करेंगे तो क्शुद पिपासा निवरुतिक तो एक गुजरती में बजन है क्शुद प बजन याद आता है मैं बोलता हूं आपको भी समझ में आएगा जी मारी मम ता मरे नहीं एणों मरे सुकरूं गुरु मारा दिन नाद यार्ट एजी मारी मम ता मरे नहीं ďणों मारे सुकरूं जो गुरु होता है वो क्या करता है कि शिश्य का जो ममत्व है देह तादयत्म ऐसे तोड़ने के लिए मदद करता है और जैसे body he will work on divine consciousness वो देह तादयत्म को तोड़ता है और आत्म तादयत्म जैसे आत्म बोध का वो बोध करता है फिर मैंने सादक को पूछा आपको क्या कैसे लग रहा है तो उन्होंने बोला कि ऐसे मुझी अभी बहुत अच्छा लग रहा है तो मैंने जब डॉक्टर साहब के बारे मैं जब मैं बता रहा हूँ तो मैंने उनको जब वो देखा न तो सीव सोरूप देखा जैसे सीव जी operation क करके बाहर आ रहा है वो जे operation से ऐसा तो मुझे सीव सोरूप देखा जब मैं उनको सीव सोरूप बोलता हूं तो आप तो बोलेंगे गुरुजी आपको तो सभी लोग में सीव सोरूप देखता है तो मुझे आप में भी दिखता है देखो आप कभी बोलते हैं चिदानंदर है वो संकर भगवान है ना तो बलते कालस से कालो हम तो यह जो उनकी जो गुद्धी है अभी क्या होता है कि आपका एक मन होता है फिर गुद्धी होती है और डॉक्टर साहब की जन्मों जनम की साधना होगी वो पूरे दिन मैं आपसे बता रहा हूं कि उनके बारे में ऐसे अभी समझ लोग आप भी समझ सकते कि वो स्पाइन सर्जन है तो उनको क्या करना है वो स्पाइन के बारे में सोचना रहता है ऑप्रेशन भी उनका जो करते हैं उनका जो कर्म है तो यह कर्म प्रधान विश्व करी राखा यह जो रमहन में भी इसे जो बात है तो यह मेरा ज साइंस का व्यू है तो वहां से हिप से खड़ी लिया है और गले में और डालाएं अभी एंसियन साइन जो रुशी मुनियों ने बताया तो जो गनेश बगवान है तो उनका जो सीर काटा गया तो सीर हाथी का सिर लगाया तो गूगल करके देखना कि मुलादार चक्रा में करता हूं और अभी यह जो बाते है तो आपको बहुत आनंद देगा और यह जो मैं ऐसे आपको जो बता रहा हूं तो यह डॉक्टर गौतम जवेरी जो सर है उनके बारे मैं क्या बोलू उनका जो मास्टरी है जैसे वो काम में तो वो तो दिखता ही है क्या कि जब आप इन इस फेस अब देख रहे हैं तो ऐसे डॉक्टर साथ को मैं प्रणाम करता हूं आप भी प्रणाम कीजिए वंदन कीजिए क्योंकि यह जो जो ज्यान है न सास्तर बताते हैं जिसके पास ज्यान है जिसके पास नॉलेज है वही आदमी संसार में बड़ा होता है और वो चिदानंदर उपाय विश्वोद पत्यादि हेतवे तापत्रय विनासाय स्री कुष्णाय वयम नुमहम तो अभी जो मेरा जो ए वीडियो बनाने का मकसद यही था वाट वस दा इंटेंशन आप माई प्रिपरिंग वीडियो तो जो मॉडन साइन से वो डॉक्टर सर है जैस तो नों ने किया और मेरा जो डाइमेंशन ए स्पिरिचल डाइमेंशन है तो मैंने जो सादक था उनको बताया आपको क्या है कि नया आवतार हुआ जैसे गनेश का प्रादुर्वा हुआ तो पहले आमने बहुत सुना था ना बचपन में सुना था कि गनेश बगवान की सीर काटा और फिर हाथी का सीर लगा है तो अभी यही देखिए कि जो हिप से हड़ी लिया मुलादार से तो हड़ ऐसा तो माई विव इस्पिरिचल विव और डॉक्टर साहिव है तो उनका तो वो देखो सरजरी का भी से मैं उसमें कुछ बोल नहीं सकता हूं मगर उनकी जो को जब मैंने देखा एसे समरलों तो मुझे लगा कि ऐसे जो महानु भाव है लोग कभी-कभी क्या होता है कि महानु भाव का मिलना ऐसे दुर्लब होता है सास्त्रा बताते हैं कि सत्पुरुसरसंग मैं बहुत दिनों तक उनसे मिला रोज मिला सुबः और साम मिला तो मैंन कि अंदर जो प्रेम जो करूना और जो ममता था और पेशन्ट के प्रती जिसे मैं साधक बोलूंगा उनके लिए पेशन्ट होता है और डॉक्टर होता है मेरे लिए साधक होता है तो मैंने देखा कि जब साधक लोग जो थे उनकी प्रती अहो भाव रखते थे तो चलो मैं वी every moment of the life.